खाना खाने के बाद किस किस को मीठा खाना पसंद है कमेंट सेक्शन में जरूर लिख करके बताइएगा। तो आज Goldie's Kitchen में बनेगा ढेर सारे फ्रूट से बहुत ही अमेजिंग सा फ्रूट कस्टर्ड, वो भी बिना कस्टर्ड पाउडर के हम इस रेसिपी को तैयार करेंगे। So hello and welcome back to Goldie's Kitchen. तो गाइस Goldie's Kitchen में बनने वाला है बरसात के सीजन में Mango Mastani fruit custard, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी होगा और बिना कस्टर्ड पाउडर के हम इस रेसिपी को बना करके तैयार करेंगे। तो गाइस आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखना और बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। सो गाइस वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना और बगल में छोटा सा बेल आइकन है उसे भी जरूर प्रेस करना। तो आइए शुरू कर लेते हैं। तो आइए बरसात के सीजन में भी कुछ मीठा हो जाए तो हम बनाएंगे Mango Mastani fruit custard, वो भी बिना कस्टर्ड पाउडर के, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी होगा। तो उसके लिए हमने यहाँ पे बहुत ज़्यादा मस्त मीठे वाले आम ले लिए हैं जो हल्के से टाइट है और हमें इन्हें चॉप करना है। तो थोड़े से हमें टाइट वाले ही मीठे आम लेने हैं ताकि बहुत ही आसानी से कट जाए। तो जब भी आप इस तरीके से कोई रेसिपी बनाए ना तो आप कोशिश करिए अच्छे वाले आम लीजिए। वैसे तो बरसात में बहुत ही कम आम मिलते हैं, बट गर्मी में आपको थोड़ा सा ज़्यादा आम मिलेंगे और बरसात में सेलेक्टेड आम मिलेंगे। उसी के साथ साथ हमने यहाँ पे कुछ फल को भी चॉप कर लिया है। तो फल में यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें सब्ज़ा सीड्स की भी ज़रूरत पड़ेगी, बट हम यहाँ पे सब्ज़ा सीड्स का इस्तेमाल ना करते हुए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं हमारे ड्रैगन फ्रूट, जिसमें ऑलरेडी सब्ज़ा की तरह बीजे होते हैं। तो हमने यहाँ पे थोड़े से ड्रैगन फ्रूट्स ले लिए हैं। इसी के साथ साथ थोड़ा सा मैंने ये जो लाल वाला अमरूद होता है ना, इसे भी मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। एप्पल को भी कट नहीं किया है ताकि वो ब्लैक हो जाएगा, तो मैं इसे लास्ट में कट करूंगी जब मुझे ऐड करना होगा। बारिश के सीज़न में यहाँ पर मुझे थोड़े से प्लम दिखे जो हल्के से मीठे थे, तो उसका भी इस्तेमाल किया और अनार के दानों का भी इस्तेमाल किया और छठवां फल हमारा आम था। तो लगभग छः फलों का इस्तेमाल किया है इस रेसिपी को तैयार करने के लिए। आपको जो भी बरसात के सीज़न में ईजिली फल मिल जाए आप उससे भी इस रेसिपी को तैयार कर सकते हैं, बट कोशिश करिएगा खट्टे फ्रूट्स का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। तो अब हम फटाफट से नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट कर लेते हैं और इस आम को हम अच्छी तरीके से पील करेंगे। तो उनका स्किन हमें निकालना है, तो पीलर का इस्तेमाल करेंगे और इनका स्किन निकाल लेंगे ताकि चॉप करने में भी हमें आसानी हो जाए। इस रेसिपी को तैयार करने के लिए हम दो आम का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आम को अच्छी तरीके से पील कर लिया, इसका स्किन निकाल लिया है। तो अब हमें इसे फटाफट से चॉप करना है। तो पहले मैं इसे तीन पार्ट में डिवाइड कर लूँगी और इन्हें मुझे एकदम बारीक बारीक चॉप करना है क्योंकि थोड़े से हमें पीसना है और थोड़े से हमें इसे गार्निश करने के लिए रखना है। तो कैसे करना है आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप मैं बताती रहूँगी। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से मैं यहाँ पर आम को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर रही हूँ। इसी तरीके से दोनों आम को हमें अच्छी तरीके से छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेना है। सो फाइनली आप देख सकते हैं कि आम को हमने बहुत ही अच्छी तरीके से चॉप कर लिया है। तो अब क्या करेंगे, थोड़े से आम को हमें एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र करना है ताकि हम यहाँ पर गार्निशिंग के लिए यूज़ करें और आधे से ज़्यादा आम को हमें क्या करना है, पीस लेना है। तो अभी मैंने यहाँ पे सिर्फ एक आम को ही कट किया है और उसके बाद एक और आम काट करके हम उसका भी इस्तेमाल करेंगे। तो ये जो बचा हुआ आम है ना, मैं इसे साइड में रखती हूँ और ये जो बोर्ड पे आम रखा है हम इसे डालेंगे मिक्सर जार में ताकि हम इसे अच्छे से ग्राइंड कर सकें। तो उसके लिए हमने यहाँ पे एक मिक्सर जार लिया है और इस मिक्सर जार में हम इस आम को डालेंगे।
आम को डालने के बाद हमें इसे अच्छी तरीके से एकदम फाइन प्यूरी बना करके तैयार करना है। तो लगभग एक मिनट तक के लिए हम इसे अच्छे से ग्राइंड करेंगे ताकि अच्छे से ये प्यूरी बन करके तैयार हो जाए। तो आइए फटाफट से हम प्यूरी बना लेते हैं। सो फाइनली आप देख सकते हैं कि आम को हमने बहुत ही अच्छी तरीके से पीस करके प्यूरी बना लिया है, एकदम परफेक्ट इसी तरीके से तैयार करना था। तो अब मैं आपको इसे चेक करके भी दिखाती हूँ। ये देखिए इसका टेक्सचर को इस तरीके से स्मूथ होना चाहिए, बिल्कुल भी इसमें लम्स या गुठली नहीं रहनी चाहिए। तो आम अच्छे से पीस किया है तो हम इसे साइड में रखते हैं और फटाफट से नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो नेक्स्ट प्रोसेस में हमने यहाँ पे ले ली है एक कढ़ाई। कढ़ाई में हमें थोड़ी सी जो सेवई होती है ना बारीक वाली, उसे अच्छी तरीके से रोस्ट करना है। तो आप चाहें तो इस तरीके से बारीक वाली जो सेवई होती है ना उसका इस्तेमाल कर सकते हैं इस रेसिपी को तैयार करने के लिए, या फिर इससे थोड़ी मोटी वाली जो सेवई आती है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस सेवई को हमें रोस्ट करना है। तो मैं यहाँ पर घी वगैरह किसी भी चीज़ का इस्तेमाल नहीं करूँगी, आप चाहें तो इसे थोड़ा सा घी में अच्छे से भून सकते हैं। तो कढ़ाई हल्की सी गर्म हो गई है और करना क्या है, अब हम इसमें थोड़े से बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स को अच्छी तरीके से भून लेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच के करीब काजू, अखरोट और बादाम ले लिया है। इसी के साथ आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे ले लिया है बारीक कटा हुआ पिस्ता। आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद है डालिए, अदरवाइज़ आप स्किप भी कर सकते हैं। तो ड्राई फ्रूट्स को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, सिर्फ हल्का सा रोस्ट करेंगे ताकि हल्का सा जब ये गर्म होगा तो क्रिस्पी हो जाएगा। तो बस ऐसे ही करना है, क्योंकि बरसात के सीज़न में हल्के से सॉफ्ट हो जाते हैं। तो हल्का सा भूनने के बाद ना मैं इसे ट्रांसफ़र कर लूँगी एक बोल में और फटाफट से ये प्रोसेस करना है, वरना ये जल जाएगा। सो हमने इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है, काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी हो गए हैं। ड्राई फ्रूट्स रोस्ट होने के बाद अब हम रोस्ट करेंगे यहाँ पर सेवई। तो बिना घी के हम सेवई को भी हल्का सा रोस्ट करेंगे। तो ये गेहूँ के आटे से बनी हुई ये सेवई है, गेहूँ वाली सेवई है। आप चाहें तो नॉर्मली अगर आपको थोड़े मोटी वाली सेवई मिले तो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो हल्का सा इन्हें रोस्ट कर लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं। जब ये हल्के से क्रिस्पी हो जाए ना उसके बाद हम बचे सारे इंग्रेडिएंट इसमें ऐड करेंगे। सो फाइनली एक से दो मिनट के बाद आप देख सकते हैं सेवई हमारी अच्छी तरीके से रोस्ट हो गई है। तो अब इस सेवई में हमें ऐड करना है दूध। तो मैं यहाँ पर बना रही हूँ छः लोगों के लिए फ्रूट कस्टर्ड, जो बिना कस्टर्ड पाउडर के हम बना करके तैयार करेंगे। तो एक लीटर दूध हम इसमें ऐड करेंगे। आप चाहें तो लो फैट मिल्क का इस्तेमाल करना चाहें तो वो कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो नॉर्मल फैट वाले मिल्क का इस्तेमाल करना चाहें तो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अगर आपने यहाँ पे कच्चे दूध का इस्तेमाल किया है तो आप दूध को अच्छी तरीके से एक से दो उबाल आने तक पका लेना। और अगर आपने पहले से ही दूध को गर्म किया है तो दूध को बहुत ज़्यादा उबालने की ज़रूरत नहीं है, हम इसमें डायरेक्टली चीनी का इस्तेमाल करेंगे। तो मैंने यहाँ पे गर्म दूध का इस्तेमाल किया था। तो अब इस स्टेज पे मुझे ऐड कर देना है चीनी। तो चीनी यहाँ पर मैंने आधा कप के करीब लिया है, क्योंकि एक लीटर दूध है तो आधा कप चीनी इसमें डली जाएगी। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें चीनी को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, और अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं तो आप यहाँ पे शुगर फ्री का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो सभी चीज़ों को अब अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और इसे दो से तीन उबाल आने तक अच्छे से पकने देंगे।
तो जब तक दूध अच्छी तरीके से उबल रहा है, हम नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो हमने यहाँ पे एक बोल में लिया है एक चम्मच के करीब कॉर्नफ्लावर पाउडर। अगर आप व्रत के लिए बना रहे हैं तो आप यहाँ पे अरारोट पाउडर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो एक चम्मच हमने यहाँ पे कॉर्नफ्लावर पाउडर लिया है। ये वही कॉर्नफ्लावर पाउडर है जो आप चाइनीज़ बनाने के लिए या ग्रेवी को गाढ़ा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो हम इसमें आधा कप पानी डालेंगे और इसका एकदम बढ़िया स्लरी बना लेंगे विदाउट लम्स वाला। तो इस तरीके से बनाना है। मैंने आपको एक बहुत ही अमेजिंग सी रेसिपी शेयर की थी falooda premix, ice cream premix और केक प्रीमिक्स की। तो ये जो फलूदा प्रीमिक्स बनाना है ना, वो भी कुछ इसी तरीके से आपको तैयार करना है। तो जो भी लेडीज़ अपना घर बैठे बैठे बिजनेस स्टार्ट करना चाहती हैं तो ये वीडियो आप देख करके अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। ऊपर आई बटन है या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर वीडियो के एंड में आप देख सकते हैं। तो अच्छी तरीके से हमने स्लरी तैयार कर ली है। अब करना क्या है, इसे फटाफट से डालेंगे दूध के अंदर। कॉर्नफ्लावर का मिक्सचर हमें इसमें डालने के बाद अब क्या करेंगे, कंटिन्यूसली स्टर करेंगे, धीमी आंच कर देंगे वरना ये फटाफट से पकड़ लेगा तले को। तो धीमी आंच पे हमें इसे अच्छी तरीके से दो से तीन मिनट के लिए कुक करना है। ज़रूरत लगे तो आप इसमें थोड़ा सा दूध या फिर पानी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो अब क्या करेंगे, हमें इसमें थोड़ा सा फूड कलर ऐड करना है। तो मैं यहाँ पे इमल्शन का इस्तेमाल करूँगी जिसमें कलर और एसेंस दोनों होगा। तो यहाँ पर मैंने मैंगो कलर का इस्तेमाल किया तो थोड़ा सा ऐड करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, और अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छी तरीके से ये थिक होना शुरू हो गया है, गाढ़ा भी हो गया है। तो अब फटाफट से हम फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसे पूरी तरीके से कंटिन्यूसली स्टर करते हुए ठंडा करेंगे। उसके बाद आप इसे फ्रिज में रखना। तो आइए ये प्रोसेस करने के बाद मैं आपको इसे चेक करके दिखाती हूँ। सो आप देख सकते हैं कि दूध का ये जो मिक्सचर है बहुत ही अच्छी तरीके से ठंडा हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें तैयार किया हुआ आम का जो पल्प है वो रख डालेंगे इसमें। तो आम का ये जो पीसा हुआ पल्प है ना, मैंने फ्रिज में थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख दिया था। तो अब मैं इसमें पूरा ऐड करूँगी और ऐड करने के बाद हमें इसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है तब तक जब तक ये अच्छे से मिल ना जाए। तो अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे। उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है फ्रूट्स। आम को हमने अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ आम जो हमने पहले से ही बचा करके रखा था। तो मैं इसे पूरा ऐड करूँगी। मैंगो ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे मैंगो ऐड करने के बाद हम इसमें ड्रैगन फ्रूट्स ऐड करेंगे जो हमने पहले से ही कट करके रखा था। आप चाहें तो उसके रिप्लेसमेंट में सब्जा का जो सीड्स होता है वो भी डाल सकते हैं। हमने यहाँ पे बारीक कटा हुआ जो अमरूद होता है वो भी डाल दिया है, जो कि रेड कलर में काफ़ी मीठे थे। अनार के दाने डाल देंगे। सारे फ्रूट्स मैंने यहाँ पे एक चौथाई कप का इस्तेमाल किया है, उसके अकॉर्डिंग मैंने लिया है। ड्रैगन फ्रूट्स थोड़ा सा ज़्यादा लिया है। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटे हुए प्लम, जो कि बहुत ज़्यादा मीठे थे, तो मैंने इसका भी इस्तेमाल किया है। कोशिश करिएगा खट्टे फल का इस्तेमाल ना करें। और अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ एप्पल, जो कि मैंने लास्ट में कट करके ऐड किया है। इसी के साथ साथ हम इसमें रोस्टेड थोड़े से ड्राई फ्रूट जो हमने भुने थे वो डाल देंगे। अब क्या करेंगे, अच्छी तरीके से सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा अमेजिंग दिख रहा है। तो अब बड़े प्यार से इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद हम इसे सर्व करेंगे। अगर आपको अंगूर मिले, केले मिले, जो भी आपको फ्रूट्स अच्छे लगे आप वो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं बिना कस्टर्ड पाउडर के भी हमारा ये फ्रूट कस्टर्ड कितना अच्छा बना है, वो भी मैंगो मस्तानी वाली हमने बनाई है, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी है। और आप इसे गर्मी हो बारिश हो या फिर सर्दी, आप उसे इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा हेल्दी, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। इतना ही नहीं, आप चाहें तो इन्हें बच्चों को टिफ़िन में सर्व कर सकते हैं, बड़ों को भी सर्व कर सकते हैं गाइस, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। I am sure आपको ये रेसिपी डेफिनेटली पसंद आने वाली है। तो अब क्या करेंगे, फटाफट से इसे सर्व करेंगे ग्लास में। तो सर्व करने का जो मैं आपको तरीका बताऊंगी ना, आप वैसे सर्व करिए या फिर अपने अकॉर्डिंग कैसे सर्व करते हैं आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख करके बताइएगा। तो हम इसे सर्व करेंगे इस तरीके से एक लॉन्ग ग्लास में, जो कि मेरी फेवरेट वाली है। और इस तरीके से जब मैं कोई रेसिपी तैयार करती हूँ ना, तो गाइस मैं पूरा अकेले इंजॉय करती हूँ, किसी से शेयर नहीं करती। लेकिन आप ऐसा बिल्कुल मत करिए, आप ज़रूर शेयर करिए। तो ये देखिए गाइस कितना ज़्यादा टेस्टी अमेजिंग दिख रहा है ना। तो ये देखिए पूरा ग्लास मैंने फिल कर दिया है। इसे थोड़ा सा गार्निश करेंगे बारीक कटे हुए आम के साथ, थोड़े से ड्रैगन फ्रूट्स के साथ, और जो भी आपने यहाँ पर फ्रूट्स कट किया होगा उसके साथ आप इसे गार्निश कर सकते हैं। तो है ना गाइस बहुत ज़्यादा अमेजिंग, बहुत ज़्यादा टेस्टी। तो इसी तरीके से आप छोटे से शॉर्ट ग्लास में भी आप इसे सजा सकते हैं, सर्व कर सकते हैं, या फिर इस तरीके से छोटे से बोल में भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। तो जो भी आपको तरीका पसंद है आप उस तरीके से इंजॉय करिए। और छोटा सा बीच में पुदीने का पत्ता हो वो रख दीजिए, या फिर आप क्या कर सकते हैं, इस पर थोड़ा सा जो तुलसी के पत्ते उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं और इसे थोड़ा सा अनार के दानों के साथ और सर्व करिए। तो दिख रहा है ना गाइस बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही अमेजिंग। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। आई होप आपको ये रेसिपी डेफिनेटली पसंद आए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए ना गाइस तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करना, ताकि जब भी मैं कोई अलग-अलग तरीके की रेसिपी अपलोड करूँ ना, उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुँचे। तो गाइस तब तक के लिए मैं तो जा रही हूँ एंजॉय करने, और आप देखते रहिए Goldie's kitchen. Guys till then take care, bye bye, thank you for watching Goldie's kitchen, bye bye.